Hello students, good morning and welcome to class 3rd EVS. Today we start our reading from special body features. Some animals have special body features to live in their place where they live. There are some adaptations in them like polar bear. Polar bear में मोटी वाली skin होती है. जिस skin के नीचे fat बहुत सारा जमा हुआ होता है. जो जब बारिश गिरती है, आइस गिरती है. तब वो हाइबर हो जाता है, यानि छिप जाता है गुफाओं में जाके. तब वो skin के नीचे जमा हुआ fat यूज करके अपनी life चलाता है. याक, याक के hairs बहुत लंबे होते हैं. क्योंकि वो ठंडी places पे रहता है और उसके hairs उसको बचाते हैं ठंड से. ऐसे ही monkeys हैं, monkeys अपनी tail को fifth leg के तरह यूज करते हैं. और वो tail से बहुत सारे काम अपने easily कर पाते हैं. उसकी support उनको बहुत अच्छी से मिल जाती है. ऐसे ही बहुत से अनिमल से जो अपनी कुछ special features के साथ में यहां पे leave करते हैं. तो हम start करते हैं polar bear से special body features. Animals have particular skin types and body features. This help them in many ways. Polar bear lives in cold region. Polar bear cold region में रहते हैं. It has a thick layer of fat under the skin. Which keep it warm. उनकी skin के नीचे बहुत सा fat इखटा होता है. जो उसको गर्मी प्रोवाइड करता है. जब वो ठंडे इलाके में रहते हैं. और दूसरा जो मैंने अभी आपको बताया था है. कि वो हाइबर हो जाता है, चिप जाता है. और उस समय वही fat पिघल करके उसको energy देने का काम भी करता है. उसको food नहीं मिलता, तो उसको उसकी food की requirement को, food की need को complete करता है. As same as yark. A yark lives in mountain. Its body is covered with thick growth of hair, which provided warmth. उसकी जो thick hairs, thick and long hairs, वो उसको बहत ही ज़्यादा heat up करके रखते हैं, warm करके रखते हैं, और इसलिए वो cold regions में रह सकते हैं. A monkey uses its tail to swings on the trees. Monkey की tail उसकी बहत ही अची supportive होती है और वो trees के उपर उससे swing भी कर सकता है. Next, birds and flies have wings to fly. Birds and flies के wings होते हैं, fly करने के लिए. Some animals remain unnoticed as them body color mixes with surrounding and thus protect them against their enemies. This property is called camo flag. इस property को हम बोलते हैं, camo flag. क्या होता है कि जब frog and lizard हैं, इन लोगों में थोड़ी सी capacity होती है कि अपना color change कर सकते हैं. Camelion भी होता है. तो वो अपने color को change कर सकते हैं, जब उनके पास कोई enemies आ जाए. जैसे कि camelion क्या होता है, कि पेड़ पे चड़ता है, तो green color का हो जाता है, leaves के बीच में. Flowers के बीच में होता है, उसका red color हो जाता है. और stem पे रहता है, brown color हो जाता है. ऐसे frog का होता है, frog जब grass में चल रहा होता है, तो green color में convert हो जाता है. जब वो wooden area में होता है, तो उसका black color में change कर लेता है अपने आपको. तो यह जो color change करने की property है उनकी, उसी को camouflage कहते हैं, और इससे वो अपने आपको दुश्मनों से बचा पाते हैं. वो उनको दिखा ही नहीं देते हैं, और इससे वो अपने आपको दुश्मन से बचा लेते हैं. लिजार्ड्स, फ्रॉग्स, बटरफ्लाइज, कैमलियोन, एक्सेक्टर पॉसे इस प्रॉपर्टी. बस आज का टॉपिक यहीं तक है, नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे अनिमल्स और उनके फुड हैबिट्स, कैसे वो फुड को खाते हैं, कौन सा फुड हीट करते हैं, उसके बारे में हम नौलेज लेंगे. So, read this topic, Special Body Features. Thank you.